Hello dear friends, I am Doctor Avinash Kumar, medicine specialist. आज आप लोग भी टॉपिक देख के ये सोच रहे होंगे कि क्या टॉपिक ले आए हैं, ECG machine और Accessories, इनके बारे में जानने की क्या ज़रूरत है। हम लोगों को तो ECG देखना है, उसकी फाइंडिंग्स देखनी है, कैसे उसको रीड करते हैं ये सब देखना है, डायग्नोसिस बनानी है। लेकिन मेरा सोचना ये है कि जब तक हमें ECG की बेसिक नॉलेज नहीं पता होगी तब तक बाकी सब बेकार है। तो इसीलिए उस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए मैं ये टॉपिक चुन के लाया हूँ कि ECG machine और उनकी Accessories क्या हैं, कितने तरीके की ECG machine होती हैं, कैसी Accessories होती हैं, कैसे वर्क करती हैं। तो मेरा सोचना ये है कि जब तक बेसिक्स नहीं क्लियर होंगे तब तक सारी नॉलेज बेकार है। इसीलिए मैंने ये टॉपिक चुना है ECG machine and Accessories. इस टॉपिक पे जाने के पहले हम कुछ टर्मिनोलॉजी पे ध्यान दे लेते हैं, जैसे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। ये क्या है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम को हम ECG या EKG कहते हैं। It measures the electrical activity of the heart. Heart की जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है उसको मेजर करती है, उसको हम इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम कहते हैं। And what is electrocardiograph? It is a sensitive electromagnet which detect and record changes in electromagnetic potential of the heart. ये इसको रिकॉर्ड करता है, डिटेक्ट करता है, रिकॉर्ड करता है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ मींस जो ECG machine है, it is known as electrocardiograph machine. And what is electrocardiography? Electrocardiography is the process of producing an ECG. जो प्रोसेस है ECG निकालने का इस मशीन से, that is known as electrocardiography. और ये हम 12 डिफरेंट एंगल से हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करते हैं। इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि हम 12 डिफरेंट एंगल्स हार्ट के डिटेक्ट करते हैं एक्टिविटी, लेकिन posterior wall of heart not recorded in the ECG. Posterior wall ये हार्ट की ECG में रिकॉर्ड नहीं होती है। अब हमें ECG करने के लिए क्या-क्या ज़रूरतें हैं, क्या-क्या चाहिए? ECG machine चाहिए, ECG cable, ECG electrodes, ECG gel and ECG graph papers. ECG machine, graph, ये electrodes हैं, lead and this is gel. तो अब देखते हैं कि ECG machines कितने टाइप की होती हैं। अलग-अलग कंपनीज अलग-अलग मॉडल बनाती हैं ECG machines की।
जिसमें single channel ECG machine, three channel ECG machine, six channel ECG machine, twelve channel ECG machine. Purpose सबका सेम है, ईसीजी निकालना, उसकी रिकॉर्डिंग करना। लेकिन जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है चैनल्स, इसकी कॉस्ट बढ़ती जाती है और रीडिंग उसकी इजी हो जाती है। तो सबसे economical single channel ECG machine है एंड सबसे कॉस्टली 12 चैनल ईसीजी मशीन है। लेकिन महंगी है तो कुछ बेनिफिट हैं, सस्ती है तो कुछ उसके ड्रॉबैक्स हैं। सिंगल चैनल ईसीजी मशीन, इसमें हम one two three R L F and V one two six सारी लीड ट्वेल्व लीड्स निकालते हैं, लेकिन हर लीड को निकालने के लिए हमें रुकना पड़ता है। इसको बारह लीड निकालने के लिए बारह बार इसको हमें चेंज करनी होती है लीड्स निकालने के लिए। यहाँ से ecg paper पड़ता है, यहाँ से रिकॉर्डिंग होती है, ये इसके कंट्रोल पैनल है, यहाँ से इसको कंट्रोल करते हैं। इसी सिंगल चैनल ecg मशीन, आजकल ये मॉडल ऑब्सोलीट हो चुका है, नए नए मॉडल्स आ गए हैं। Then three channel ECG machine, इसमें ट्वेल्व फॉर्म से वेव फॉर्म्स एक बार में निकलते हैं। It is also called three into four format, means three leads एक बार में निकलती हैं, वन टू थ्री लीड्स एक बार में निकलती हैं, लेकिन ये फोर अटेम्प्ट्स में निकलती हैं, फोर सेक्शंस में निकलती हैं। फर्स्ट सेक्शन में वन टू थ्री निकलती है, देन सेकंड सेक्शन में A V R, A V L, A V F, third section में V one two three and fourth section में वी फोर फाइव सिक्स। इसके बाद सिक्स चैनल ईसीजी मशीन है, जिसको सिक्स इंटू टू फॉर्मेट बोलते हैं, और ये दो सेक्शन में निकलती हैं। वन सेक्शन में सिक्स लीड निकलती हैं, जिसमें first, second, third, A V R, L, F and second section में वी वन टू सिक्स जो चेस्ट लीड्स हैं उनकी रिकॉर्डिंग इसमें सेकंड सेक्शन में होती है। Then come to twelve channel ECG machine, इसको ट्वेल्व इंटू वन फॉर्मेट बोलते हैं, और इसका एक बेनिफिट ये है कि अगर हम इसको दो सेक्शन में निकालना चाहें या फोर सेक्शन में निकालना चाहें वो भी हम इससे निकाल लेते हैं। ये एक बार में ट्वेल्व लीड्स निकालती है। इसका बेनिफिट ये है कि ट्वेल्व लीड्स एक बार में उसको देख के हम कंपेयर कर लेते हैं। ये इसका सबसे बड़ा मेजर बेनिफिट है। Then come to ECG cables. ECG cable भी कई टाइप की होती हैं। Three electrodes ECG cable, five electrodes के ECG cable, six electrodes ECG cable and ten electrodes ECG cable.
थ्री electrodes में ये तीन इलेक्ट्रोड होते हैं, वन टू थ्री केवल ये निकलते हैं। इसका यूज हम मॉनिटरिंग के लिए करते हैं, जो आईसीयू में या ओटी में मॉनिटर्स होते हैं, इसमें केवल हम लीड वन टू थ्री ये ऑब्जर्व कर सकते हैं। देन कम टू प्लेसमेंट। ये थ्री लीड्स कहाँ कहाँ प्लेस होती हैं? राइट आर्म में just adjacent to clavicle right arm, left arm just adjacent to left arm, and lower limb की जो लीड है ये lower chest wall just above to abdomen ये प्लेस की जाती है। ये तीन साइट हैं जिसमें थ्री electrodes प्लेसमेंट लीड्स की होती हैं। Then come to five electrodes ECG cable. इसमें फाइव electrodes होते हैं जिसमें वन टू थ्री ये लीड आती हैं and two leads chest leads होती हैं। इनका प्लेसमेंट कहाँ होता है? Right arm, left arm, left lower leg, right lower leg. V one adjacent to right fourth intercostal space. Then come to six electrode ECG cable. इसमें सिक्स electrodes होते हैं जिसमें four limb leads and two chest electrodes होते हैं। इसमें V one fourth intercostal space on right side adjacent to sternum होता है एंड जो सेकंड चेस्ट लीड लगाते हैं वो इसके बीच में कहीं भी लगा सकते हैं, V six, V five, V four, three, two कहीं भी लगा सकते हैं इसको। Now come to ten electrodes ECG cable. इसमें टेन electrodes होते हैं, four limb limb electrodes and six chest electrodes, जिसमें first, second, three, A V R, L, F and V one two six, ये ट्वेल्व लीड्स की रिकॉर्डिंग टेन इलेक्ट्रोड से होती है। टेन electrodes प्लेसमेंट, ये टेन electrodes हमारे कहाँ कहाँ लगते हैं? Right arm, left arm, lower limb, right lower limb. V one fourth intercostal space on right side and other chest lead V two से वी सिक्स तक ये left side of chest wall लगती हैं। V six mid axillary line and V two just lateral to sternum on right side. V four ये मिड क्लेविकुलर लाइन और इसके बीच में वी थ्री लगती है।
ये प्लेसमेंट ऑफ 10 electrodes हैं। V1 fourth intercostal space at right sternal edge, V2 fourth intercostal space at left sternal edge, V3 between V2 and V4 electrodes, V4 fifth intercostal space in mid-clavicular line, V5 left anterior axillary line at the same horizontal level as V4, V6 mid axillary line at the same horizontal level at V4 and V5, right arm, ये राइट आर्म में middle side of wrist, left arm middle side of wrist on left arm, left leg medial side of ankle, right leg medial side of ankle joint. तो ये 10 electrodes ये प्लेस होते हैं। Now there is a question, why 10 electrodes cable is called as 12 leads ECG cable? It is because 10 electrodes of ECG cable gives a tracing from 12 different electrical position of the heart. Thus it is called 12 leads. आप कंफ्यूज करेंगे electrodes एंड लीड्स में। Electrodes जो हम प्लेस करते हैं लिम्स में एंड चेस्ट वॉल पे, उसको electrodes बोलते हैं। लीड्स हमारी ट्रेसिंग है। 1, 2, 3, AVR, AVL, AVF, V1, 2, 6, these are called leads. तो 10 electrode से हम 12 लीड्स निकालते हैं। ECG electrodes. It is a conductive pad which attached to the skin to record electrical activity. ये सारे electrodes हैं जो चेस्ट वॉल पे लिम्ब में ये अटैच होते हैं, जिससे कि हम लीड्स रिकॉर्ड करते हैं। तो these are electrodes, not leads. ECG graph paper. ECG graph paper में एक स्मॉल स्क्वायर, जो ये एक स्मॉल स्क्वायर है, ये, ये 0.04 सेकंड का होता है। लार्ज स्क्वायर, ये ये लार्ज स्क्वायर है, ये इसमें 5 स्मॉल स्क्वायर्स होते हैं, means 0.04 into five means 0.2 second. ये हमारा ड्यूरेशन शो करता है ये। तो ये 0.2 सेकेंड का एक बिग स्क्वायर हुआ। 5 large square is equal to 1 second and 300 large squares is equal to 1 minute. Length of each small square, ये वही सेम है 1 एम एम, ये हमारा 1 एम एम है। एक बिग स्क्वायर ये 5 एम एम का है। तो ये मेन चीजें हैं ECG ग्राफ पेपर में जिसकी जरूरत हमें आगे पड़ेगी।
And then ECG gel. It is used to improve conductivity between ECG electrodes. जब ECG electrodes हम लगाते हैं लिम्ब एंड चेस्ट वॉल पे, हमें ECG जेली लगानी होती है जिससे कि इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बेटर हो। ये अल्ट्रासाउंड जेली जो आती है इससे डिफरेंट होती है, तो ये नहीं समझें कि अल्ट्रासाउंड और ECG के जेल सेम है। ECG electrode जेल अलग है, अल्ट्रासाउंड जेल सेपरेट है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक, शेयर एंड subscribe ज़रूर करें। Thank you.